हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PNS institute में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि SSC MTS का रिजल्ट कब आ सकता है। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट जो SSC MTS का एग्ज़ाम दिए हैं वो अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि लगभग लगभग एक महीने का डिले चल रहा है आपके रिजल्ट आने में। तो इसी बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए जिन टॉपिक्स पे हम बात करने वाले हैं वो है कि रिजल्ट कब आएगा, आपका कट ऑफ क्या हो सकता है और साथ में आपका टायर टू कब हो सकता है। दोस्तों जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि सात जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए था, जैसे कि बड़े बड़े यूट्यूब चैनल भी ऐसा बता रहे थे कि आपका सात जनवरी तक जो है वो रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन चूंकि कोरोना का नया केस आ चुका है इसी के कारण आपका जो एग्जाम में है वो डिले हो गया, क्योंकि दिल्ली इसका हेड ऑफिस है एसएससी का और वहाँ पे जो कर्मचारी है पहले तो हाफ कर्मचारी ही काम कर रहे हैं और साथ में उनका वीकली भी लॉकडाउन चल रहा है वहाँ पे, तो उसके कारण आपका एग्ज़ाम के रिजल्ट में कुछ डिले हो रहा है। लेकिन इस महीने के अंत तक जो है रिजल्ट आने की पूरी संभावना है, जैसा कि एक्सपेक्टेड लग रहा है। पूरा कंफर्म अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, इसलिए आप लोग बाद में मत बोलना कि मैंने कोई आपको फॉल्स प्रॉमिस कर दिया है। ये इस महीने के अंत तक आपका रिजल्ट जो है वो आ सकता है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका एग्ज़ाम जो है अक्टूबर नवंबर में ही हुआ था, ठीक है। लगभग दो से ढाई महीने में एसएससी जो है पूरा किसी भी रिजल्ट को निकाल देती, ठीक है। तो यहाँ पर दो से तीन महीने हो चुके हैं लगभग लगभग, तो आपका एग्जाम का रिजल्ट अब आने की पूरी की पूरी संभावना बन रही है। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कट ऑफ की। तो जो एसएससी का कट ऑफ होता है दोस्तों वह दो एज ग्रुप में आता है। एक एज ग्रुप होता है अठारह से पच्चीस और एक होता है अठारह से सत्ताईस। यहाँ पे मैं आपको दो हज़ार उन्नीस का कट ऑफ दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, जो स्टेट वाइज आपका कट ऑफ दिया हुआ है। तो लगभग लगभग इसी के आसपास आपका कट ऑफ जाएगा, जो कि अस्सी से छियासी, नब्बे, ठीक है। यहाँ की आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अस्सी से नीचे किसी भी स्टेट का कट ऑफ नहीं है, ठीक है। और हाईएस्ट जो कट ऑफ है वह 93, 94 तक गया हुआ है। तो आपका इस साल भी जो कट ऑफ जाने वाला है वो इसी के आसपास जाएगा, ठीक है। तो आप जितने भी कैंडिडेट जिनका 80 से ऊपर है वो अपने टायर टू की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपका अभी जैसे कि आपने अगर चेक किया है आंसर की, तो आंसर की से अगर आपका सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव नंबर आ रहा है तो आपका नॉर्मलाइज होकर वह एट्टी फाइव प्लस या एट्टी, एट्टी टू एटी फाइव जाएगा। तो जितने भी कैंडिडेट सेवेंटी से ऊपर आपके रॉ स्कोर है तो आप टायर टू का तैयारी करना शुरू कर दीजिए। और बात करें दोस्तों, एक और यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि टायर टू आपका कब हो सकता है। तो टायर टू का जो एग्जाम होगा वह रिजल्ट के एक से सॉरी रिजल्ट के आपके तीन महीने बाद लिया जाता है।
तो जैसे कि अगर आपका जनवरी में रिजल्ट आ जाता है तो आपका जो टायर टू होगा वो होगा अप्रैल में, इसलिए आपको तीन महीने का समय मिल जाता है इसके लिए तैयारी करने का। तो आप ज़रूर से ज़रूर अपनी तैयारी जारी रखिए। जितने भी कैंडिडेट का सेवेंटी प्लस रॉ स्कोर आ रहा है वो ज़रूर अपना तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों ये था हमारा पूरा डिस्कशन SSC MTS के रिजल्ट के एक्सपेक्टेड डेट के बारे में। बाकी कोई भी अगर SSC MTS के बारे में नोटिफिकेशन आती है तो आपको सबसे पहले इस चैनल पर मिल जाएगा, इसलिए मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में।